बच्चों, हम देखते हैं कि हमारे घर में जो उपयोग की जाने वाली हम एक छोटे से बटन की बात कर लें या छोटे से सुई की बात कर लें, एक छोटे बटन और सुई से लेकर जो हम वायुयान देखते हैं या समुद्रों में चलने वाले जो विशाल जलयान की बात करें तो ये सभी जो हैं वो किसी न किसी विनिर्माण उद्योग में ही बनाए जाते हैं। पहले के समय की जब हम बात करें तो हम देखते हैं कि ये जो कार्य हैं वो घर पर ही बहुत छोटे पैमाने पर और घर के सदस्यों के द्वारा ही किए जाते थे। लेकिन यूरोप में जो औद्योगिक क्रांति आई, इस औद्योगिक क्रांति ने हम कहें कि मानो पूरे विश्व का एक नक्शा ही बदल दिया और इतनी तेज़ी से हम कहें कि ये औद्योगिकरण फैला है कि अब हम हर चीज़ का जो उत्पादन है वो एक वृहद पैमाने पर करने लगे हैं। ठीक है, आ, हर वस्तु का उत्पादन हमें हर जगह पर नहीं मिलता है। आ, किसी भी उद्योग के स्थानीकरण की जब हम बात करते हैं तो पर्टिकुलर उस उद्योग का वहाँ पर स्थापित होना या उसके स्थानीकरण के लिए आ, कुछ चीज़ें या कुछ कंडीशंस, आवश्यक दशाएँ जो हैं वो वहाँ पर उपलब्ध होनी चाहिए और इसी के कारण वो उद्योग जो है वो वहाँ पर स्थापित किया जाता है। तो हम बात कर लें कि किसी उद्योग के सहायक तत्व, फिर हम चाहे कच्चे माल की बात करें या वहाँ पर मिलने वाली परिस्थितियों की बात करें, तो ऐसी चीज़ें जो वहाँ पर उद्योगों के समूहन के लिए या वहाँ पर उद्योग के स्थानीकरण के लिए, स्थापना के लिए उत्तरदायी होते हैं या जिनके कारण उस उद्योगों का समूह या स्थापना वहाँ पर देखने को मिलती है, जिसे हम उद्योगों का केंद्रीकरण कहते हैं। लेकिन उद्योगों के केंद्रीकरण के लिए भी कुछ कारक जो हैं वो जिम्मेदार हैं, जिसके कारण वो केंद्र उद्योग जो है वहाँ पर केंद्रीकृत हुआ है यहाँ या वहाँ पर स्थापित किया गया है। तो कारकों में भी हम बात करें तो कुछ भौगोलिक कारक हैं, कुछ आर्थिक कारक हैं, कुछ सामाजिक कारक होते हैं। तो इन सभी पर हम एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। जैसे हम भौगोलिक कारक की बात करें तो उसमें हम देखते हैं जलवायु। जलवायु जो है वो उद्योग की स्थापना के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है। मतलब जिस स्थान पर एक स्वास्थ्यप्रद जलवायु, एक खुशनुमा मौसम जहाँ पर मिलता है, तो वहाँ पर जो श्रमिक कार्य करते हैं उनका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है और उनकी कार्य क्षमता भी जो है वो बढ़ जाती है। इस कारण हम ये देखेंगे कि कार्य क्षमता बढ़ने से वो अधिक कार्य कर सकते हैं और उद्योग के लिए तो एक विशेष प्रकार की जलवायु की आवश्यकता होती ही है। जैसे हम अलग-अलग उद्योगों की बात करें, सूती वस्त्र उद्योग, तो सूती वस्त्र उद्योग के लिए जो तटीय जलवायु है, आर्द्र जलवायु है, वो अनुकूल होती है, क्योंकि शुष्क जलवायु में जो धागे हैं वो बहुत जल्दी टूट जाते हैं और जो आर्द्र जलवायु या हम तटीय जलवायु की बात कर रहे हैं तो ये वहाँ पर धागों को जल्दी टूटने नहीं देते। इसके कारण हम देखते हैं कि सूती वस्त्र उद्योग जो है, फिर हम बात कर लें अहमदाबाद की या मुंबई की, तो ऐसे जो क्षेत्र हैं जो आर्द्र जलवायु वाले हैं वहीं पर जो है सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना की गई है। फिर और अन्य उद्योगों की हम बात करें तो कैलिफोर्निया का जो हॉलीवुड है वो हॉलीवुड के वहाँ पर स्थापित होने का कारण ही वहाँ की जो खुशनुमा जलवायु हम कह सकते हैं, स्वास्थ्यप्रद जलवायु जो है वो उसके विकास में बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है। क्योंकि हम ये देखते हैं कि वहाँ पर बहुत अधिक दिन जो है वो सूर्य का प्रकाश मिलता है, बादल जो है वो मेघ रहित होते हैं, जिसके कारण जो बाहरी हम बात करें दृश्य भूमि वो बहुत ही वहाँ पर हम कह सकते हैं जो हॉलीवुड है उसका बहुत ज़्यादा विस्तार देखने को मिलता है। फिर हम बात कर लें अपने मुंबई में, मुंबई में जो फिल्म उद्योग है, मूवी इंडस्ट्री की जो हम बात करें तो वहाँ पर भी एक जो तटीय जलवायु है, जो सम जलवायु की हम बात करते हैं, वो भी वहाँ पर उसके विकास के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर दूसरा कारक हम देखते हैं बाजार। भाई हम जब विनिर्माण उद्योग या किसी भी प्रकार के उद्योग की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि वो जो उत्पादन किया जाता है वो किसी न किसी बाजार में, मार्केट में खपाया जाएगा, घर के उपयोग के लिए तो वो किया नहीं जा रहा है। तो उद्योग के स्थानीकरण के लिए वहाँ पर आसपास जो है बाजार की उपलब्धता एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जैसे आ, हम देख लें जो जल्दी खराब होने वाली वस्तुएं हैं, है ना, जैसे जो दुग्ध पदार्थ है या दुग्ध से बने जो पदार्थ हैं, पनीर की हम बात कर लें तो ये सब आ, या शाक सब्जियों की हम बात कर लें तो ये बहुत जल्दी खराब होने वाली वस्तुएं होती हैं। तो इन उद्योगों को बाजार के पास ही जो है स्थापित करने की कोशिश की जाती है ताकि जल्दी से जल्दी इसे उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जा सके और नुकसान बहुत कम हो।
एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं डेनमार्क। डेनमार्क में जो दुग्ध उद्योग विकसित हुआ है वो वहाँ पर आसपास बाजार के केंद्र के ही निकट जो है वो विकसित हुआ है। लेकिन आ, कुछ चीज़ें जैसे होती हैं, आ, हम बात कर लें कि आ, जो हल्की होती हैं, हल्की होती हैं और साथ ही साथ महँगी भी होती हैं, तो इन सब पे आ, मार्केट के पास या दूर होने का बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि आ, हल्की हैं तो हम कहीं भी उसे ट्रांसपोर्ट करके ले जाएं तो परिवहन की लागत उसमें बहुत कम आती है, तो इस पे बाज़ार का बहुत अधिक प्रभाव नहीं पड़ता। जैसे हम देखें जो स्विट्ज़रलैंड है, स्विट्ज़रलैंड में जो यहाँ की घड़ियाँ का, जिन घड़ियों का उत्पादन किया जाता है वो पूरे विश्व में प्रसिद्ध है और विश्व के किसी भी देश में इन घड़ियों को निर्यात किया जाता है और इसके बाज़ार की दूरी का इस पर कोई भी विशेष प्रभाव नहीं पड़ता। फिर अगले भौगोलिक कारक में हम देखते हैं कच्चा माल। कच्चा माल भी जो है वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल अदा करता है किसी भी उद्योग की स्थापना में, और स्पेशली ऐसी इंडस्ट्री, ऐसे उद्योग की जब हम बात करें जो भारी या आधारभूत उद्योग हैं, तो ऐसे उद्योग तो कच्चे माल के निकट ही स्थापित किए जाते हैं। जैसे कि हम बात कर लें लोहा इस्पात उद्योग, तो लोहा इस्पात उद्योग जो है वो एक इस्पात को या हम कहें कि लौह अयस्क जब निकाला जाता है, जो इसका रॉ मटेरियल होता है, फिर जब इसे उद्योग तक लाया जाता है, साफ और परिष्कृत किया जाता है, इसके बाद जब हम इससे इस्पात का निर्माण करते हैं तो तैयार माल जो है उसका वजन कम हो जाता है। हम कह सकते हैं कि हासमान उद्योग है या, या वेटलेस बनने के बाद वस्तु निर्मित हो रही है, उसके बाद इसका वजन जो है वो कम हो जा रहा है तैयार माल का। तो ऐसे जो उद्योग हैं वो कच्चे माल के निकट ही स्थापित किए जाते हैं, क्योंकि अगर इन्हें कच्चे माल से दूर स्थापित किया जाए तो इनकी लागत जो है, उत्पादन लागत, वो बहुत अधिक आ जाएगी। इसलिए ये कोशिश की जाती है, चाहे हम लोहा इस्पात उद्योग की ही बात कर रहे हैं, तो जो लोहा इस्पात उद्योग है वो कच्चे माल के निकट या जो लोहे की खानें हैं, कोयले की खानी हैं, इनके निकट ही स्थापित किए जाते हैं। फिर हम संयुक्त राज्य अमेरिका में देख लें या हम बात कर लें जर्मनी की, और या फिर हम अपने भारत में ही बात कर लें तो जो आपके रानीगंज झरिया क्षेत्र हैं, ये सभी जो हैं वो या तो लौह अयस्क की खानों के पास या कोयले की खानों के पास या इन दोनों ही के बीच में इनकी स्थिति जो है वो अधिकतर देखने को मिलती है। मतलब कोशिश की जाती है कि इन उद्योगों को कच्चे माल के पास ही स्थापित किया जाए। वैसे ही जो जल्दी खराब होने वाली चीज़ें हैं वो भी वहाँ पर बाजार की समीपता या उनकी निकटता का तो ध्यान रखा ही जाता है, लेकिन दूध से जैसे पनीर का निर्माण करना है तो कोशिश की जाती है जो जल्दी खराब होने वाली वस्तुएँ हैं वो भी कच्चे माल के निकट ही स्थापित हों। फिर भौगोलिक कारक में अगला है जल आपूर्ति। हमें पता है भाई कि कोई भी उद्योग जो स्थापित होता है उसके लिए बहुत अधिक मात्रा में जल की आपूर्ति आवश्यक, आवश्यक होती है, लेकिन बहुत से ऐसे उद्योग हम देखेंगे जिनके लिए पर्याप्त मात्रा में जल की आपूर्ति होना बहुत आवश्यक होता है। जैसे कि हम जूट उद्योग की बात कर लें तो जूट उद्योग जो है ये इसी कारण दामोदर नदी के पास ही पश्चिम बंगाल में ही हम देखें कि इसका केंद्रीकरण देखने को मिलता है, क्योंकि बहुत अधिक मात्रा में यहाँ पर जल की आपूर्ति होती है। इस जूट को सड़ाने के लिए, धोने के लिए बहुत बड़ी मात्रा में जल की आवश्यकता होती है और इसी कारण ये जो उद्योग हैं ये जल का जो सोर्स होता है उसके निकट ही स्थापित किए जाते हैं। फिर हम बात कर लें लोहा इस्पात उद्योग की, या हम वस्त्र निर्माण उद्योग की बात कर लें, या किसी भी प्रकार के रासायनिक उद्योग या कागज उद्योग, ये सभी जो उद्योग हैं ये जल के बिना इन उद्योग, ये जो उद्योग हैं वो विकसित नहीं किए जा सकते। इसीलिए इनके, इन्हें जल के स्रोत के निकट ही स्थापित करना बहुत आवश्यक हो जाता है। उदाहरण के लिए हम देखते हैं भारत में जो जमशेदपुर की Tata iron and steel company है, ये स्वर्ण रेखा नदी के पास ही स्थापित की गई है। और इसके साथ ही हम देखें कि जो विश्वेश्वरैया लोहा इस्पात केंद्र है यह भी भद्रावती नदी के किनारे स्थापित किया गया है। अब हम बम्बई और अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योग के विकास की बात करें तो यहाँ पर भी कपड़ों को धोने के लिए, रंगने के लिए, उसकी ब्लीचिंग के लिए पर्याप्त मात्रा में जल का प्रयोग किया जाता है और ये यहाँ पर उपलब्ध है। इसीलिए हम देखें कि जो पटसन उद्योग है, ये पटसन उद्योग भी आपके हुगली नदी के किनारे ही जो है वो विकसित हुआ है। और जल की आपूर्ति जो है इस प्रकार हम देखते हैं कि कुछ जो महत्वपूर्ण उद्योग हैं वो इसकी स्थापना में एक महत्वपूर्ण कारक के रूप में कार्य करते हैं। और इसी कारण से ये सभी उद्योग जिसमें विशाल पैमाने पर या बहुत वृहद मात्रा में हमें जल की आवश्यकता होती है, वो इन्हीं जल के स्रोत के निकट ही स्थापित किए जाते हैं। फिर हम अगला कारक देख लेते हैं, श्रमिक, कुशल श्रमिक। हालाँकि अभी वर्तमान समय में हम देखते हैं कि जो श्रमिकों के बहुत से बहुत से जो कार्य हैं वो मशीनों या यंत्रों के द्वारा किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम श्रमिकों की भूमिका को नकार नहीं सकते। किसी भी उद्योग की स्थापना के लिए वहाँ जो रह रहे कुशल और दक्ष श्रमिक हैं और इसके साथ ही साथ सस्ते श्रमिक भी जो हैं वो एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। फिर हम बात कर लें चाय उद्योग की, या हम बात कर लें जैसे हमारे हीरे भारत के सूरत में जो वहाँ के श्रमिक हैं वो हीरो को तराशने में एकदम दक्ष हैं, इसीलिए वहाँ पर हीरा उद्योग जो है वो बहुत विकसित अवस्था में है, क्योंकि उसे तराश कर उसके प्रोसेसिंग में एक कुशल और दक्ष श्रमिकों की आवश्यकता होती है, जो कि जो सूरत में श्रमिक मिलते हैं वो इस कार्य में विशेष रूप से दक्ष हैं। तो ऐसे ही जहाँ पर बहुत वृहद पैमाने पर भी श्रमिकों की आवश्यकता होती है, जहाँ पर अधिक कार्य जो हैं वो श्रमिकों के द्वारा किए जाते हैं, तो वहाँ पर श्रमिकों की दक्षता के साथ-साथ ये भी देखा जाएगा कि सस्ती दर पर सस्ते श्रमिक जो हैं वो वहाँ पर उपलब्ध हो जाएं। अब हम अगले भौगोलिक कारक की बात करें तो उसके अंतर्गत देखते हैं सस्ती भूमि। उद्योग की स्थापना के लिए सस्ती भूमि का उपलब्ध होना भी आवश्यक है, क्योंकि उद्योग को स्थापित करने के लिए भूमि की आवश्यकता तो है ही, लेकिन साथ ही साथ जो वहाँ श्रमिक कार्य कर रहे हैं उनके निवास की व्यवस्था करने के लिए, आवास की व्यवस्था करने के लिए भी सस्ती भूमि जो है वो आवश्यक होती है। और यही कारण है कि हम देखते हैं कि अहमदाबाद में सस्ती भूमि उपलब्ध होने के कारण ही यहाँ का जो सूती वस्त्र उद्योग है वो बहुत अधिक विकसित हुआ है। हम हालांकि देखते हैं कि बम्बई में भी सूती वस्त्र उद्योग जो है वो बहुत विकसित अवस्था में था, लेकिन चूंकि अब भूमि सस्ती दर पर उपलब्ध नहीं होने के कारण इसका जो पूरा हम ये कह सकते हैं कि वो अहमदाबाद या सूरत की तरफ जो है वो स्थानांतरित हो रहा है।
बम्बई और अहमदाबाद दोनों की जो आवश्यक दशाएँ हैं या उपलब्ध सुविधाएँ हैं वो लगभग एक समान ही हैं, लेकिन चूँकि अहमदाबाद में मुंबई की अपेक्षा भूमि जो है वो अधिक सस्ती दर पर उपलब्ध हो पाता है, इसी कारण से हम ये देखते हैं कि अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योग का बहुत अच्छी तरह से विकास हो पाया है। तो उद्योग की स्थापना में सस्ती भूमि की उपलब्धता भी एक महत्वपूर्ण कारक है। इसके बाद हम देखते हैं चालक शक्ति, या हम बात करते हैं पावर की। तो पावर जो है या ये तो बहुत इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है, क्योंकि उद्योग में उद्योग जो स्थापित किए गए हैं वहाँ पर जो प्रोडक्शन का कार्य है या जो भी वहाँ पर प्रोसेस हो रहा है उसके लिए पावर की आवश्यकता तो होती ही है, शक्ति की आवश्यकता है ही, ऊर्जा चाहिए हमें। हालाँकि हम ये देखते हैं कि उद्योग में जो भी मशीन चलाए जाएँगे उसके लिए भी वर्तमान समय में बहुत सारे सब्स्टिट्यूट जो हैं वो उपलब्ध हैं। शक्ति के अलग-अलग साधन हैं, चाहे हम बात कर लें कोयले की, पेट्रोलियम की, जल विद्युत की या प्राकृतिक गैस, और अब तो परमाणु ऊर्जा भी एक महत्वपूर्ण ऊर्जा का सोर्स बन गया है। तो फिर भी हम ये देखेंगे कि इतने सारे ऊर्जा या पावर के रिसोर्सेज उपलब्ध होने के बाद भी अभी भी कोयला जो है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है चालक शक्ति के रूप में, या हम ये कहें कि ऊर्जा के प्रमुख सोर्स के रूप में। और इसी कारण हम देखते हैं कि जो लौह इस्पात जैसे उद्योग होते हैं जो कोयले से ही शक्ति प्राप्त करते हैं, वो कोयलों कोयले की खानों के पास ही स्थापित किए जाते हैं। और इसी कारण हम देखते हैं कि दामोदर घाटी का जो प्रमुख लोहा इस्पात केंद्र है जमशेदपुर, यहीं पर लोहा इस्पात उद्योग जो है वो स्थापित किया गया है, जो आपके झरिया और रानीगंज की कोयला खानों से बहुत अधिक दूर स्थित नहीं है, बहुत समीप में ही इसे स्थापित किया गया है। और इसी प्रकार हम देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका में जो महान झील क्षेत्र है, इस महान झील क्षेत्र के पास ही हम देखते हैं कि जो औद्योगिक प्रदेश हैं वो इस विकसित हुए हैं। और इसके साथ ही साथ जो रूस का अधिकांश लौह इस्पात औद्योगिक क्षेत्र है, ये भी आपके कोयला क्षेत्रों के निकट ही स्थापित किया गया है। अब हम देखिए जैसे एल्यूमिनियम जैसे उद्योग हैं जिनमें जल विद्युत की अधिक आवश्यकता होती है, तो जल विद्युत को तारों की सहायता से भी बहुत दूर दूर तक बहुत ही कम लागत पर हम देखते हैं कि भेजा जा सकता है। और इसीलिए ये उद्योगों के विकेंद्रीकरण में, उद्योगों की स्थापना में बहुत सहायक होते हैं। इसके साथ ही जो पेट्रोलियम है और प्राकृतिक गैस, इन दोनों को भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत आसानी से ही लाया और ले जाया जा सकता है। हालाँकि अभी वर्तमान समय में हम देखते हैं कि जो श्रमिकों के बहुत से बहुत से जो कार्य हैं वो मशीनों या यंत्रों के द्वारा किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम श्रमिकों की भूमिका को नकार नहीं सकते। किसी भी उद्योग की स्थापना के लिए वहाँ जो रह रहे कुशल और दक्ष श्रमिक हैं और इसके साथ ही साथ सस्ते श्रमिक भी जो हैं वो एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। फिर हम बात कर लें चाय उद्योग की, या हम बात कर लें जैसे हमारे हीरे भारत के सूरत में जो वहाँ के श्रमिक हैं वो हीरो को तराशने में एकदम दक्ष हैं, इसीलिए वहाँ पर हीरा उद्योग जो है वो बहुत विकसित अवस्था में है, क्योंकि उसे तराश कर उसके प्रोसेसिंग में एक कुशल और दक्ष श्रमिकों की आवश्यकता होती है, जो कि जो सूरत में श्रमिक मिलते हैं वो इस कार्य में विशेष रूप से दक्ष हैं। तो ऐसे ही जहाँ पर बहुत वृहद पैमाने पर भी श्रमिकों की आवश्यकता होती है, जहाँ पर अधिक कार्य जो हैं वो श्रमिकों के द्वारा किए जाते हैं, तो वहाँ पर श्रमिकों की दक्षता के साथ-साथ ये भी देखा जाएगा कि सस्ती दर पर सस्ते श्रमिक जो हैं वो वहाँ पर उपलब्ध हो जाएं। उद्योग की स्थापना के लिए सस्ती भूमि का उपलब्ध होना भी आवश्यक है, क्योंकि उद्योग को स्थापित करने के लिए भूमि की आवश्यकता तो है ही, लेकिन साथ ही साथ जो वहाँ श्रमिक कार्य कर रहे हैं उनके निवास की व्यवस्था करने के लिए, आवास की व्यवस्था करने के लिए भी सस्ती भूमि जो है वो आवश्यक होती है। और यही कारण है कि हम देखते हैं कि अहमदाबाद में सस्ती भूमि उपलब्ध होने के कारण ही यहाँ का जो सूती वस्त्र उद्योग है वो बहुत अधिक विकसित हुआ है। हम हालांकि देखते हैं कि बम्बई में भी सूती वस्त्र उद्योग जो है वो बहुत विकसित अवस्था में था, लेकिन चूंकि अब भूमि सस्ती दर पर उपलब्ध नहीं होने के कारण इसका जो पूरा हम ये कह सकते हैं कि वो अहमदाबाद या सूरत की तरफ जो है वो स्थानांतरित हो रहा है। बम्बई और अहमदाबाद दोनों की जो आवश्यक दशाएं हैं या उपलब्ध सुविधाएं हैं वो लगभग एक समान ही हैं, लेकिन चूंकि अहमदाबाद में मुंबई की अपेक्षा भूमि जो है वो अधिक सस्ती दर पर उपलब्ध हो पाता है, इसी कारण से हम ये देखते हैं कि अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योग का बहुत अच्छी तरह से विकास हो पाया है।
तो उद्योग की स्थापना में सस्ती भूमि की उपलब्धता भी एक महत्वपूर्ण कारक है। इसके बाद हम देखते हैं चालक शक्ति, या हम बात करते हैं पावर की। तो पावर जो है या आ, ये तो बहुत इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है, क्योंकि उद्योग में आ, उद्योग जो स्थापित किए गए हैं वहाँ पर जो प्रोडक्शन का कार्य है या जो भी वहाँ पर प्रोसेस हो रहा है उसके लिए पावर की आवश्यकता तो होती ही है, शक्ति की आवश्यकता है ही, ऊर्जा चाहिए हमें। हालाँकि हम ये देखते हैं कि उद्योग में जो भी मशीन चलाए जाएँगे उसके लिए भी वर्तमान समय में बहुत सारे सब्स्टिट्यूट जो हैं वो उपलब्ध हैं। शक्ति के अलग-अलग साधन हैं, चाहे हम बात कर लें कोयले की, पेट्रोलियम की, जल विद्युत की या प्राकृतिक गैस, और अब तो परमाणु ऊर्जा भी एक महत्वपूर्ण ऊर्जा का सोर्स बन गया है। तो फिर भी हम ये देखेंगे कि इतने सारे ऊर्जा या पावर के रिसोर्सेज उपलब्ध होने के बाद भी अभी भी कोयला जो है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है चालक शक्ति के रूप में, या हम ये कहें कि ऊर्जा के प्रमुख सोर्स के रूप में। और इसी कारण हम देखते हैं कि जो लौह इस्पात जैसे उद्योग होते हैं जो कोयले से ही शक्ति प्राप्त करते हैं, वो कोयलों कोयले की खानों के पास ही स्थापित किए जाते हैं। और इसी कारण हम देखते हैं कि दामोदर घाटी का जो प्रमुख लोहा इस्पात केंद्र है जमशेदपुर, यहीं पर लोहा इस्पात उद्योग जो है वो स्थापित किया गया है, जो आपके झरिया और रानीगंज की कोयला खानों से बहुत अधिक दूर स्थित नहीं है, बहुत समीप में ही इसे स्थापित किया गया है। और इसी प्रकार हम देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका में जो महान झील क्षेत्र है, इस महान झील क्षेत्र के पास ही हम देखते हैं कि जो औद्योगिक प्रदेश हैं वो इस विकसित हुए हैं। और इसके साथ ही साथ जो रूस का अधिकांश लौह इस्पात औद्योगिक क्षेत्र है, ये भी आपके कोयला क्षेत्रों के निकट ही स्थापित किया गया है। अब हम देखिए जैसे एल्यूमिनियम जैसे उद्योग हैं जिनमें जल विद्युत की अधिक आवश्यकता होती है, तो जल विद्युत को तारों की सहायता से भी बहुत दूर दूर तक बहुत ही कम लागत पर हम देखते हैं कि भेजा जा सकता है। और इसीलिए ये उद्योगों के विकेंद्रीकरण में, उद्योगों की स्थापना में बहुत सहायक होते हैं। इसके साथ ही जो पेट्रोलियम है और प्राकृतिक गैस, इन दोनों को भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत आसानी से ही लाया और ले जाया जा सकता है। अब हम अगला फैक्टर जो है परिवहन एवं संचार के साधन, इस पर बात कर लेते हैं। तो परिवहन के साधन भी आ, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। वो ऐसे कि भाई जो उत्पादन आ, हुआ है, जो माल उत्पादित किया गया है और जो उद्योग स्थापित है उसके लिए कच्चा माल, कच्चा माल और तैयार माल दोनों को ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने और ले जाने के लिए, मतलब कच्चे माल को रॉ मटेरियल वाले स्थान से उद्योग तक लाने के लिए और उद्योग में जो तैयार माल है उसे बाजार तक पहुँचाने के लिए सस्ते और हम कहें कि तीव्रगामी जो परिवहन के साधन हैं उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्योंकि बहुत से ऐसे भारी उद्योग हैं जैसे लौह इस्पात जैसे भारी उद्योग हैं, वो भी उनमें परिवहन के साधन, मतलब क्योंकि उसमें बहुत भारी मात्रा में कच्चे माल की आवश्यकता होती है, तो तीव्रगामी के साथ ही साथ जो है सस्ते परिवहन की आवश्यकता होती है। और यही कारण है कि हम देखते हैं विश्व में जितने भी जो सड़क, वायु परिवहन और जल परिवहन, इनके केंद्र होते हैं, वहाँ पर उद्योगों का बहुत अधिक विकास हुआ है। फिर हम बात कर लें संयुक्त संयुक्त राज्य अमेरिका के झील प्रदेश की, या हम मुंबई की बात कर लें, अहमदाबाद की बात कर लें, या हम पश्चिम बंगाल की बात कर लें, या हम रानीगंज झरिया कोयला क्षेत्र की बात कर लें, और इसके आसपास जो औद्योगिक केंद्र हैं उन पर हम देखें तो ये ऐसे केंद्र हैं जो तीनों ही, चाहे हम वायु परिवहन की बात करें या हम जल परिवहन की बात करें या हम रेल परिवहन की बात करें, इन तीनों ही सुविधाओं से ये संपन्न क्षेत्र हैं और इसी कारण यहाँ पर उद्योगों का बहुत अधिक विकास हुआ है। और इसके साथ ही साथ हम जितने रूस के जो औद्योगिक क्षेत्र हैं ये भी परिवहन संपन्न क्षेत्र हैं, जिसके कारण यहाँ पर औद्योगिक विकास बहुत अधिक तीव्र गति से हुआ है। अब हम आर्थिक कारकों पर चर्चा कर लें तो आर्थिक कारक हम देखते हैं कि जो पूंजी है, बैंकिंग फैसिलिटी है या बीमे की जो फैसिलिटी है, ये भी उद्योगों की स्थापना में अपनी इनकी एक अलग ही भूमिका होती है। क्योंकि जैसे हम बात कर ले पहले पूंजी की, तो भाई कोई भी उद्योग स्थापित किया जा रहा है तो उस उद्योग के सफल विकास के लिए पर्याप्त मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है, क्योंकि उद्योग स्थापित किए जाएंगे, कारखाने को लगाने के लिए, उस कारखाने में उत्पादन के लिए अलग-अलग जो मशीनें हैं, उपकरण हैं, उन्हें खरीदने के लिए और साथ ही वहाँ पर जो श्रमिक कार्य कर रहे हैं उन्हें वेतन देने के लिए, इन सभी कार्यों में हम देखें कि एक बड़ी मात्रा में और पर्याप्त मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है।
और उद्योग वहीं पर स्थापित किए जाएँगे जहाँ पर पूंजी की पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता हो। फिर हम बात कर लें अपने यूरोप और उत्तरी अमेरिका की, तो ये ऐसे देश हैं जहाँ पर पर्याप्त मात्रा में पूंजी जो है वो उपलब्ध है। तो यहाँ पर औद्योगिकरण या उद्योगों का विकास भी बहुत अच्छी तरह से हुआ है। लेकिन वहीं हम एशिया, अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका के कुछ देशों की बात कर लें तो चूँकि वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में पूंजी उपलब्ध नहीं है, इसलिए वहाँ पर भी उद्योगों का उतना अधिक विकास नहीं हो पाया है। फिर अगला हम देखते हैं बैंकिंग सुविधा। भाई उद्योग जो है वो एक, हम कह सकते हैं कि वहाँ रोजाना लाखों और करोड़ों रुपए का लेन देन होता है। तो जिस क्षेत्र में भी उद्योग स्थापित है वहाँ पर बैंकिंग फैसिलिटी, बैंकिंग सुविधा होना भी एक अनिवार्य तत्व होता है, जो वहाँ के उद्योग को एक गति प्रदान करता है। इसके साथ ही अगला है बीमे की सुविधा। भाई हमें तो पता ही है कि जो बड़े-बड़े उद्योग होते हैं वहाँ पर अक्सर ये बातें सुनने में आती हैं और देखने में भी आती हैं कि जो उपकरण हैं उनको क्षति पहुँची है, नुकसान पहुँचा है, या वहाँ जो कार्य कर रहे श्रमिक हैं उन्हें वो किसी भी प्रकार से दुर्घटना के शिकार हो गए हैं। फिर हम कोयले की खानों की बात करें, लोहे की खानों की बात करें, या जो रासायनिक या उर्वरक जो उद्योग होते हैं, इन सभी की बात करें तो यहाँ पर तो ये आए दिन सुनने में आती है इस प्रकार की जो दुर्घटनाएँ हैं। तो इसके लिए ये बहुत आवश्यक है कि वहाँ कार्य कर रहे श्रमिकों का और साथ ही साथ जो वहाँ उपकरण या यंत्र लगाए गए हैं उनका उन, उन्हें बीमे की सुविधा जो है वो प्रदान की जाए। तो जहाँ पर भी बीमा की सुविधा मिलती है वहाँ पर उद्योग जो है वो उसके विकास के लिए एक सहायक तत्व के रूप में कार्य करते हैं। इन सब के अलावा हम देखते हैं कि सरकारी नीतियाँ, सरकारी नीतियों का भी गवर्नमेंट जो पॉलिसीज़ बनाती है उसका भी एक बहुत अहम रोल होता है उस क्षेत्र में उद्योगों के विकास के लिए। क्योंकि हम देखेंगे जहाँ पर जिन देशों या जिन राज्यों की सरकारें जो हैं वो उद्योगों पर बहुत ज़्यादा, हम या ये कहें कि उद्योगों का जहाँ पर राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है तो वहाँ पर जो विदेशी कंपनियाँ हैं या और जो दूसरी कंपनियाँ हैं वो उद्योग लगाने से बचती हैं।
क्योंकि वो पूरी तरह से वहाँ के शासन या सरकार के को हैंड ओवर हो गई हैं, तो जो भी वहाँ पर उत्पादन होगा, उन्हें बेचने या खरीदने की जो हम बात करते हैं उपकरणों यंत्रों की, वो सब कुछ वहाँ के उस गवर्नमेंट के हिसाब से ही किया जाएगा। जो कंपनियाँ हैं उन्हें इस बात की आज़ादी या फ्रीडम नहीं होगी। तो इस कारण जो कंपनियाँ हैं वो ऐसे क्षेत्र में जहाँ पर उद्योगों का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाए, वहाँ पर उद्योग लगाने से बचती हैं। और दूसरी तरफ हम देखते हैं जिन देशों की सरकारें जो हैं वो किसी भी प्रकार से जो टैक्स है या कर है उसमें छूट प्रदान करती है, तो हम ये कह सकते हैं कि वो वहाँ पर उद्योगों को अपनी तरफ आकर्षित करती है, इस प्रकार की के जो छूट या प्रलोभन होते हैं। तो वहाँ पर बहुत सी कंपनियाँ जो हैं वो आकर अपना उद्योग जो है वो स्थापित करती हैं। तो हमने देखा कि उद्योगों की स्थापना को बहुत सारे फैक्टर्स, कारक जो हैं वो प्रभावित करते हैं, जिसमें हमने बात की कुछ आर्थिक भौगोलिक कारक और आ, कुछ जो सामाजिक कारक या हम सरकारी नीतियों की बात करते हैं। तो जहाँ पर भी इस प्रकार की आ, ये जो फैक्टर्स बहुत अच्छी तरह से उपलब्ध होते हैं, वहाँ पर उद्योग का विकास जो है वो अच्छा होता है। अदरवाइज़ जहाँ ये फैसिलिटी या सुविधाएँ उपलब्ध नहीं होती तो वो उद्योग के विकास की गति को धीमा कर देती हैं। अब हम बात कर लेते हैं, जब विनिर्माण उद्योग की बात हो ही रही है तो इसमें स्वच्छंद उद्योग या फुट लूज इंडस्ट्री की हम बात करते हैं। फुट लूज इंडस्ट्री या स्वच्छंद उद्योग क्या है? जैसे नाम से ही हमें पता चल रहा है ये स्वतंत्र रूप में स्थापित होते हैं। मतलब जो दूसरे उद्योग हैं उनका जो तैयार माल है वो इनके लिए कच्चे माल का काम करता है। जैसे कि आप यहाँ पर एक पेन देख रहे हैं, इस पेन में जो रिफिल है या इसमें स्प्रिंग है, इसका जो कवर है वो और कहीं दूसरी जगह या दूसरे उद्योग, दूसरे कारखाने में निर्मित किया गया है और उस कारखाने के लिए वो एक तैयार माल है, लेकिन जहाँ पर इस पेन को पूरी तरह से असेंबल करके बनाया जा रहा है उसके लिए वो एक कच्चा माल का काम कर रहा है। और दूसरी सभी जगहों से अलग-अलग चीज़ें मंगाकर, जैसे कहीं से स्प्रिंग मंगा लिया, कहीं से रिफिल मंगा ली और कहीं से इसका कवर मंगा लिया और उसे एक जगह हम असेंबल कर रहे हैं, तो वहाँ पर वो पेन जो है वो तैयार हो पा रहा है। तो पेन उद्योग के लिए जितने भी ये जो अलग-अलग तत्व हैं वो एक कच्चे माल का काम कर रहे हैं, तब ये एक पेन जो है वो तैयार माल के रूप में हमें मिल पा रहा है।
या हम कंप्यूटर की बात कर लें तो कंप्यूटर भी जो कंप्यूटर बनाने वाली कंपनियाँ हैं वो भी इसके जो अलग-अलग पार्ट्स होते हैं इन्हें अलग-अलग उद्योगों से, कारखानों से असेंबल करके मंगाते हैं। जैसे इसमें जो रैम बनाया गया है, इसके साथ ही हम देखें कीबोर्ड हो गया, मॉनिटर है, सीपीयू है, सीपीयू के अंदर भी जो अलग-अलग पार्ट्स लगे हुए हैं, ये सभी जो हैं वो अलग-अलग जगहों से असेंबल कर मंगाए गए हैं और एक जगह इन्हें असेंबल करके कंप्यूटर बनाने वाली जो कंपनियां हैं वो कंप्यूटर का निर्माण करती हैं। तो ये कुछ फुटलूज इंडस्ट्री या स्वच्छंद उद्योग के उदाहरण हैं और हम देखते हैं कि ये जो स्वतंत्र उद्योग या स्वच्छंद उद्योग की जो हम बात कर रहे हैं उसकी कुछ विशेषताएं होती हैं। ये विविधता वाले स्थानों पर स्थित होती हैं। अभी हमने बताया ना भाई कि कहीं से हम मॉनिटर को मंगा रहे हैं, कहीं सीपीयू को, कहीं से रैम आ रहा है, कहीं से उसका चिप आ रहा है। या हम जो पेन उद्योग की बात कर रहे हैं तो रिफिल कहीं और से आ रहा है, स्प्रिंग कहीं और से आ रही है, उसका कवर जो है वो कहीं और से आ रहा है। तो विविधता वाले स्थानों पर ही ये उद्योग जो है वो स्थापित किए जाते हैं। इसके साथ ही हम देखते हैं कि ये कच्चे माल की कमी या उसकी वृद्धि पर निर्भर नहीं होते, इसका कोई प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है। इसके साथ ही ये किसी भी स्थान पर स्थापित हो सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि वहाँ पर वो कच्चा माल वहाँ पर उपलब्ध हो तभी वो वस्तु जो है वो निर्मित की जा सकती है। फिर श्रमिकों की इसमें कम आवश्यकता होती है, क्योंकि दूसरे उद्योगों का जो तैयार माल है वो इसके लिए कच्चा माल का काम कर रहा है, तो इसमें श्रमिकों की आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत आ, हम रॉ रॉ मटेरियल से काम नहीं कर रहे हैं, इसलिए पॉल्यूशन या प्रदूषण भी नहीं होता, पर्यावरण प्रदूषण नहीं करते ये स्वच्छंद उद्योग, क्योंकि किसी भी प्रकार का निर्माण कार्य कच्चे माल से नहीं हो रहा है। फिर इसकी एक अगली विशेषता ये है कि इन उद्योगों का जो कच्चा माल है वो दूसरे उद्योगों का तैयार माल होता है। अभी हमने कहा ना कि भाई हम कहीं से जो ये कवर मंगा रहे हैं वो कच्चा माल नहीं, वो दूसरे उद्योग का एक तैयार माल है जिसे हम इस पेन उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयोग कर रहे हैं। तो ये कुछ स्वच्छंद उद्योग या फुटलूज इंडस्ट्री की विशेषताएं हैं।